नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट अयन और आप देख रहे हैं our end user book. आज Xiaomi ने और एक फ़ोन इंडिया में लॉन्च कर दिया है, वो है MI का Max 2। और मेरा जो कहना है, ये बजट टू एस्पेक्ट रेशियो में जितना भी इंडिया में MI का फ़ोन लॉन्च हुआ है, जितना अभी तक हुआ है, उनसे सबसे बेहतर है। वो क्यों है मैं आपको बताऊंगा। पहले मैं आपको बता देती हूँ ये फ़ोन आपको क्यों पिक करना चाहिए। देखिए, आप फ़ोन इस वजह से पिक करते हैं हम लोग अभी फेसबुक करना, व्हाट्सअप करना, चैटिंग करना, गेमिंग करना, टीवी देखना, थोड़ा बहुत बातें करना, इसलिए हम फ़ोन पिक करते हैं। ये फ़ोन खास तरीके से उन लोगों के लिए बना है जो लोग ज़्यादा वीडियो देखना पसंद करते हैं, जो लोग ज़्यादा गेमिंग करते हैं, जो लोग ज़्यादा वीडियो चैट करते हैं, क्योंकि इस फ़ोन में आपको मिल रहा है 6.44 का लार्ज डिस्प्ले और ये फ़ोन ये डिस्प्ले की वजह से बिल्कुल मस्त लगेगा और ये डिस्प्ले बिल्कुल 2.5D glass से कवर है और फुल एच डी डिस्प्ले। ये फ़ोन की तीन ऐसी खासियत है जिसकी वजह से पिछले वाला जो MI फ़ोन है, चाहे वो Redmi Note 3 हो, Redmi Note 4 हो, Redmi 4 हो, उन सबसे आगे निकल जाते हैं। वो तीन वजह मैं आपको अभी बताऊंगा। नंबर वन, MI का सबसे वीक पॉइंट मुझे तीन जगह पे लगा। MI पिछले जो इसके पिछले जो फ़ोन था MI का, तीन जो वीक पॉइंट मुझे लगा। नंबर वन, उनका डिस्प्ले प्रोटेक्शन। डिस्प्ले प्रोटेक्शन के मामले में MI हमेशा कंजूसी दिखाया है, क्योंकि उन्होंने ऐसा वैसा ग्लास देते हैं और फ़ोन अगर एक फुट से ऊपर से गिर जाए तो फ़ोन का ग्लास बिल्कुल टूट जाता है और सर्विस सेंटर में जाते ही आप 5000 का बिल उन्होंने लगा देता है। मगर इस फ़ोन के साथ ऐसा नहीं होने वाला है। इस फ़ोन में उन्होंने कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन दिया है। आपको मिल रहा है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का भरोसा। मेरा सलाह है इसके ऊपर आप टेम्पर्ड ग्लास ज़रूर लगाइए ज़्यादा प्रोटेक्शन के लिए, मगर Corning Gorilla Glass 3 out of the box ये बहुत अच्छा है। उसके बाद MI का फ़ोन का सबसे मुझे सबसे बुरा जो लगा लगता है अभी एज ए MI user, वो है इसका स्पीकर का साउंड का आउटपुट। चाहे Redmi Note 4 हो, Redmi 3 हो, Redmi 3S Prime हो, सबका स्पीकर बहुत ही लो है भाई। अगर मैं बास में हूँ, किसी भीड़ बाजार में हूँ, किसी ने मुझे फ़ोन किया, वाइब्रेट में रखना पड़ता है, बिल्कुल रिंग सुनाई नहीं देता है। और अगर आप टीवी देख रहे हैं, जियो टीवी में कुछ प्रोग्राम देख रहे हैं, सभी चैनल में एक तरीके की वॉल्यूम नहीं आता है, हेडफोन लगा के सुनना पड़ता है, बहुत लो। मगर इस फ़ोन के साथ ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि इस फ़ोन में आपको मिल रहा है डुअल स्पीकर का एक्सपीरियंस। डुअल स्पीकर की वजह से ये फ़ोन बिल्कुल मस्त लगेगा। अगर आप वीडियो सुन रहे हैं, खेल देख रहे हैं, यूट्यूब सुन रहे हैं, तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस होगा आपको। डुअल स्टूडियो स्पीकर, इसका साउंड बहुत लाउड हो सकता है।
तीसरा जो एम आई का कमी लगता है, ये एक दो साल में जितना फ़ोन निकला है एम आई का, मुझे मेरे हिसाब से उनका कैमरा। देखिए, मैं भी Redmi Note 3 से शूट करता हूँ यूट्यूब के लिए और दो, दो चार कैमरा भी यूज़ करता हूँ। तो Redmi Note 3 का कैमरा ठीक ठाक है, इतना अच्छा नहीं है। Redmi Note 4 के साथ भी ऐसा ही हुआ है, ये कैमरा सेंट्रिक फ़ोन नहीं है। मगर इस फ़ोन, ये फ़ोन जो है Mi Max 2, इसमें कैमरा का इम्प्रूवमेंट किया गया है बहुत ज़्यादा। इसमें मिल रहा है सोनी का I M X three eight six का सेंसर, जिसमें लार्ज पिक्सल ये, ये रेजोल्यूशन आपको मिलेगा। लो लाइट एक्सपीरियंस भी बहुत अच्छा मिलेगा। तो ये फ़ोन इस वजह से आप पिक कर सकते हैं। इसमें कैमरा भी अच्छा मिलेगा। तीन जो मेन रीज़न है, नंबर वन इसका डिस्प्ले प्रोटेक्शन, नंबर टू इसका स्पीकर का आउटपुट, नंबर थ्री इसका कैमरा का इंप्रूवमेंट। ये तीन वजह से आप इस फ़ोन को पिक कर सकते हैं। हम बात करते हैं दूसरे फीचर्स के बारे में। इस फ़ोन में as usual hybrid SIM slot आपको मिलेगा, मगर साथ में 64 गीगाबाइट का मेमोरी आपको मिलेगा। 64 गीगाबाइट ज़्यादा ही होता है, इतना कम नहीं होता है। तो आप इजीली डुअल सिम और 64 गीगाबाइट रैम के साथ, 64 गीगाबाइट मेमोरी के साथ आप जी सकते हैं। इसके साथ आपको मिलेगा फोर जी बी का रैम का बैकअप। फोर जी बी का रैम अभी के लिए बहुत अच्छा है। आप आसानी से ये फ़ोन को तीन से चार साल यूज़ कर सकते हैं इस रैम और इस मेमोरी की वजह से। तीसरा बात, ये फ़ोन में आपको out of the box Android Nougat Android 7.1.1 मिलेगा प्री इंस्टॉल। आप सभी ने जानते हैं जिन लोगों के पास लेनोवो का फ़ोन है, लेनोवो के सिक्स पावर खास तरीके से है, उनमें नोगट का अपडेट आया था और अपडेट करते ही फ़ोन का दफा रफा हो गया, ये माइक ख़राब हो गया, कभी कभी फ़ोन लैग कर रहा है, हैंग कर रहा है। मगर इस फ़ोन में एज ए प्री इंस्टॉल है, उन्होंने बग फिक्स करके तभी छोड़ा है, तो इस वजह से आप इस फ़ोन को पिक कर सकते हैं। ये फ़ोन बिल्कुल मेटल बॉडी है और ये खास तरीके से बिल्कुल एक ब्लैक कलर में आता है, एक प्रीमियम लुक देता है आपको। लुक्स में भी ये फ़ोन बिल्कुल बिंदास है। ये फ़ोन में आपको मिलेगा एक महीने पहले एम आई यू आई नाइन का सपोर्ट। इसकी वजह से ये फ़ोन अपडेट भी होगा और मेरे हिसाब से ये फ्यूचर अपडेट एंड्रॉयड में भी अपडेट होगा। अभी जो जिन लोगों के पास Redmi Note 3 है, Redmi 3S Prime है, उनमें शायद नोगट का अपडेट नहीं आएगा, मगर इस फ़ोन में नोगट के बाद भी एंड्रॉयड का अपडेट जारी रहेगा। इसके साथ इसीलिए आप ये फ़ोन को पिक कर सकते हैं। और मुझे खास रीज़न इस फ़ोन को लेने की वजह लगता है, ये फ़ोन ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मार्केट में मिलने लगेगा। ये फ़ोन आपको मिलेगा ऑफलाइन मार्केट और ऑनलाइन मार्केट, अमेजोन, फ्लिपकार्ट और ऑफलाइन मार्केट साथ में साथ में ईजोन है, रिलायंस डिजिटल है और दो दो चार स्टोर है, उसमें आपको मिलेगा 27 जुलाई से। आप अगर चाहते हैं इस फ़ोन को खरीदना तो आप ऑफलाइन मार्केट में ईजोन में चले जाइए, रिलायंस डिजिटल में चले जाइए, हाथ में लेके देखिए, फील कीजिए, एक्सपीरियंस कीजिए, फिर आप ये फ़ोन को खरीदें, तो आपके लिए एक बेहतर ऑप्शन होगा। आप अगर <clears throat> यूट्यूब में देख के ही आप सिद्धांत लेते हैं तो मेरा सलाह है एक बार आप दुकान में चले जाइए, फ़ोन को देखिए, एक्सपीरियंस कीजिए, फिर लीजिए। ये एम आई डॉट कॉम और एम आई का जो स्टोर है वहाँ पे भी मिलेगा, वो 20 और 21 जुलाई में ये मिलेगा। मगर एम आई से खरीदना इतना आसान नहीं, बिल्कुल नामुमकिन है। एक दो नैनो सेकंड में ये स्टॉक आउट हो जाएगा। आप चाहे तो ऑफलाइन स्टोर या अमेजोन फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हैं। इस फोन में मिलता है आपको 5000 एम एच का बैटरी। आप सोच रहे हैं इतना डिस्प्ले, इतना बड़ा डिस्प्ले, इतना उन्होंने बढ़ाया है स्टीरियो स्पीकर, तो साउंड तो बैटरी का जूस भी ज़्यादा कंज्यूम होगा, मगर इसमें मिल रहा है 5000 एम एच का बैटरी। साथ में आप सोच रहे हैं आपके पास Redmi Note 4 है, Redmi Note 3 है, आप सोच रहे हैं ये चार्ज होने में तीन घंटे लगा देता है, मगर इसके साथ ऐसा नहीं होगा। इसमें मिल रहा है क्विक चार्ज 3.0 का सपोर्ट, साथ में पैरेलल चार्जिंग। पैरेलल चार्जिंग की मदद से फोन क्विक चार्ज तो होगा ही, साथ में ये फोन को कम हिट करेगा, कम गर्म होगा ये फोन। तो ये तो ये जो रीजन है ये बहुत अच्छा रीजन है। इसमें एम आई का जो पहला फोन है इंडियन मार्केट में, एम आई का पहला फोन है जिसमें मिल रहा है आपको क्विक चार्ज 3.0 साथ में पैरेलल चार्जिंग का सपोर्ट। इसकी वजह से आप ये फोन को पिक कर सकते हैं। इस फोन में मिल रहा है स्नैपड्रैगन का 625 processor, जो अपनी बात साबित कर चुका है। Redmi Note 4 में है, बहुत सारे फोन में है। ये एक पावर एफिशिएंट प्रोसेसर है जिसमें 14 नैनोमीटर का पिन स्पीड टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया है और ये ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, ए फिफ्टी थ्री कोर्स और टू गीगाहर्ट्ज पे ये प्रोसेसर मिलेगा फोन के साथ। ये एक पावर एफिशिएंट प्रोसेसर है जिसकी वजह से ये 5000 एम एच का बैटरी का सपोर्ट और पावर एफिशिएंट प्रोसेसर के साथ ये फोन आपको एटलीस्ट टू डेज तक बैकअप दे सकता है, आप अगर मॉडरेट यूजर है तो। इसमें साथ में तो मिल रहा है fingerprint scanner, dual LED flash, full metal body और इसका जो फ़ोन का जो एंटेना है बिल्कुल आईफोन की तरह ऊपर में दिया गया है। साथ में आपको मिलेगा IR blaster, as usual IR blaster मिलेगा, जिसकी वजह से आप इस फोन की मदद से आप टीवी, एसी किसी भी रिमोट डिवाइस को कंट्रोल भी कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं इसकी प्राइसिंग की। देखिए इसकी प्राइसिंग है लगभग सत्रह हज़ार रुपये, one six nine nine nine, तो लगभग सत्रह हज़ार रुपये। मुझे थोड़ा प्राइसिंग हाई लगा है क्योंकि इस फ़ोन में प्राइसिंग के हिसाब से थोड़ा हाई है। अगर एक हज़ार रुपया कम होता तो ठीक होता, मगर फिर भी इस फ़ोन ये फ़ोन अच्छा है। <clears throat> इसमें आपको खास तरीके से bigger display मिल रहा है, रैम फोर जी बी का मिल रहा है, सिक्सटी फोर जी बी का जो मेमोरी है वो मिल रहा है, सोनी का कैमरा मिल रहा है, फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी मिल रहा है। ये बैटरी है five thousand three hundred M H की, फाइव थाउजेंड से भी ज़्यादा है, five thousand three hundred M H का बैटरी मिल रहा है। तो इस वजह से आप इस फ़ोन को हज़ार रुपये मेरे हिसाब से ज़्यादा है, वो आप देके इस फ़ोन को आसानी से पिक कर सकते हैं। और इसका एक स्पेशल ऑफर है जो जियो के साथ आता है। इसके साथ अगर आप जियो का सिम लेते हैं तो उसमें अगर आप फोर थ्री नाइन नाइन का रिचार्ज करते हैं उसमें वन हंड्रेड जी बी का एक्स्ट्रा डेटा मिलेगा। एक जी बी दिन में तो मिलेगा ही, उसके साथ सौ जी बी का पावर पैक डेटा आपको मिल जाएगा तीन महीने के लिए। तो ये ऑफ़र भी शानदार है। लगभग फाइव हंड्रेड रुपीज़ के आसपास ये सौ जी बी का डेटा पड़ता है इंडिया में। अगर आप किसी ब्रॉडबैंड यूज़ कर रहे हैं तो किसी सिटी का ब्रॉडबैंड, किसी का ब्रॉडबैंड यूज़ कर रहे हैं तो इतना डेटा आपको मुफ्त में मिल जाएगा। अब बात है ये फ़ोन को अगर लेना है तो आप, मेरा सलाह है आप शॉप में जाइए, एक बार एक्सपीरियंस कीजिए। हाथ में अगर फिट आ रहा है, अगर आपकी पॉकेट में जीन्स की जो पॉकेट होता है खास तरीके से उसमें कंपनी तो बोल रहा है आसानी से फिट हो जाएगा, मगर आप फिजिकल एक्सपीरियंस कीजिए फिर ये फ़ोन को लीजिए। तो मुझे जितना जानकारी था मैं दे दिया। इसका जो की है वो भी बैकलेट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं, मैं भी इस फ़ोन को खरीदूंगा, पिक करूंगा और मैं आपको दिखाऊंगा इस चैनल में ये फ़ोन मेरे हिसाब से कैसा है। तो ठीक है, इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। वीडियो को अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करना। इस फ़ोन के बारे में और कुछ सवाल है, आप मन में कुछ दुविधा है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं इसका आंसर ज़रूर दूंगा आपको। नमस्कार।